Welcome to S R English Institute. This is R Sharma. Today I am going to talk about phrases, यानी ऐसे phrases जिनका प्रयोग वाक्य में होने से वाक्य के अर्थ ही बदल जाते हैं। यदि इन phrases को अच्छी तरह जानकारी न हो, यानी उनका अर्थ मालूम न हो, तो उस वाक्य का अर्थ नहीं लग पाता है। तो let's start this video lecture. Phrases, phrases का अर्थ यानी हिंदी अर्थ वाक्यांशों होता है, यानी इसे प्लुरल रूप में रखा गया है, सिंगुलर रूप में रखा जाएगा तो ये phrase होगा, यानी एस नहीं लगेगा, जिसका अर्थ वाक्यांश होगा। यानी वाक्यांश यानी इसका अर्थ होता है किसी वाक्यों का अंश, टुकड़ा। अब इसे और भी स्पष्ट हम लोग डेफिनेशन के माध्यम से करने जा रहे हैं, तो ध्यान दीजिए यह क्या होता है। इट, इट का मतलब यहाँ phrase को रख रहे हैं। It is a group of words, यह एक शब्दों का समूह होता है, यानी एक से अधिक वर्ड्स इसमें भी होते हैं, जैसे सेंटेंस भी था जो अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स था, लेकिन अंतर क्या है हम लोग समझते भी चलेंगे। Which complete sense but not complete sense, या but not fully complete sense, यानी कि यह एक शब्दों का समूह होता है जो अर्थ पूर्ण करता है, यानी अर्थ पूरा करता है या सेंस देता है, सॉरी सेंस देता है, लेकिन पूरा सेंस नहीं कंप्लीट करता है। यानी किसी phrase का तो अर्थ होता है तभी उनका प्रयोग सेंटेंस में किया जाता है, लेकिन वो अपने आप से पूर्ण अर्थ नहीं दे पाता है जैसा कि कोई सेंटेंस पूर्ण अर्थ देता है। और it has no फिनाइट वर्ब, और इसमें सॉरी नो फिनाइट वर्ब, इसमें कोई फिनाइट वर्ब नहीं होता है। फिनाइट वर्ब का मतलब होता है ऐसा वर्ब जो अपने सब्जेक्ट के नंबर और पर्सन के अनुसार अपना रूप बदल लेता हो। जैसे ही इज अ टीचर, तो ही के साथ इज लगा तो यहाँ इज फिनाइट वर्ब हुआ। यदि ही के अस-, ही को यदि, यदि प्लुरल रूप में प्रयोग कर दिया जाए, यानी कि दे कर दिया जाए, तो दे आर टीचर्स, तो दे यहाँ प्रयोग होने से यहाँ आर का प्रयोग होने लगा, यानी कि सब्जेक्ट चेंज होने से वर्ब भी चेंज हो रहा है। तो जब कोई भी वर्ब यदि सब्जेक्ट को बदलने से वर्ब बदल लेता है तो वो वर्ब फिनाइट वर्ब कहा जाता है। और भी एक एग्जाम्पल लीजिए, आई या ही राइट्स अ लेटर, यानी ही के कारण यहाँ वर्ब राइट्स लगा, यानी वर्ब में एस लगा, सिंगुलर वर्ब लगा क्योंकि ही सिंगुलर है। यदि यहीं पर ही के स्थान पर दे का प्रयोग किया जाए तो दे राइट अ लेटर होगा, यानी राइट यहाँ पर we one में है, यानी प्लुरल वर्ब है, और अपना रूप यहाँ राइट से राइट में बदल लिया क्योंकि सब्जेक्ट जो ही था वो दे में बदल गया। तो यहाँ he writes a letter, write singular है, और दे राइट अ लेटर यानी दे यहाँ प्लुरल होने लगा क्योंकि अपने सब्जेक्ट के नंबर और पर्सन के अनुसार रूप बदल लेता है, तो उसे फिनाइट वर्ब कहा जाता है। और इसमें ध्यान दीजिए, it has no finite verb as well as, और साथ ही साथ इसमें it has no subject and predicate, और साथ ही साथ इसमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट भी नहीं होता है, यानी कोई सब्जेक्ट और प्रीडिकेट इसमें नहीं पाया जाता है। जैसा कि सेंटेंस में हमारा सब्जेक्ट था और सब्जेक्ट के बाकी हिस्सा प्रीडिकेट होता है, तो प्रीडिकेट होता था, इसमें सब्जेक्ट नहीं होता है और ना ही प्रीडिकेट होता है। इट हेल्प्स, ये मदद करता है टू मेक अ सेंटेंस, ये कोई किसी सेंटेंस को बनाने में मदद करता है, यानी सेंटेंस के अंदर में प्रयोग होकर के वो सेंटेंस को बनाता है, यानी सेंटेंस को और आगे बढ़ाने में मदद करता है, कह सकते हैं इसको।
इसमें और क्या होता है, it has a participle, P A R T I C I P L E, participle. ये पार्टिसिपल हम लोग आगे चलकर पढ़ेंगे इस चैप्टर को। एक चैप्टर होता है जो एडजेक्टिव का वाक्य में काम करता है और वर्ब का एक पार्ट होता है। इसमें पार्टिसिपल हो सकता है और कोई एक जीरंड हो सकता है या कोई इन्फिनिटिव हो सकता है, उसे that is called phrase. यहाँ हम सिंगुलर रूप में यूज कर रहे हैं इसलिए इट का प्रयोग किए, यहाँ पर प्लुरल रूप में लिखे हैं। तो समझ गए, फिर से समझिएगा, it is a group of word, यह शब्दों का समूह में आता है, यानी कि यह एक शब्द में कभी प्रयोग नहीं होता है। यदि एक शब्द में प्रयोग हो तो नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब की कैटेगरी में कोई ना कोई एक वर्ड आएगा, उसे phrase नहीं कहा जाएगा। तो यह शब्दों के समूह में होता है, यानी इसमें एक से अधिक वर्ड्स इंक्लूड होते हैं, दो, तीन, चार, पाँच। Which completes sense, यह सेंस कंप्लीट करता है, यानी पूर्ण, पूर्ण करता है, ये सेंस पूरा करता है, बट not complete sense, लेकिन या but not fully complete sense भी कह सकते हैं, लेकिन यह पूर्ण रूप से अपना अर्थ पूर्ण नहीं करता है। यानी यह अर्थ तो देता है तभी तो सेंटेंस में प्रयोग हो रहा है, लेकिन पूर्ण रूप से नहीं देता है। It has no finite verb, यानी यह इसमें कोई फिनाइट वर्ब नहीं होता है, यानी सब्जेक्ट के अनुसार अपना रूप बदलने वाला कोई वर्ब नहीं होता है, यानी वर्ब का प्रयोग होता है लेकिन वो सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब नहीं प्रयोग होगा, यानी उसके अनुसार बदलने वाला नहीं होगा। यानी कि कौन सा वर्ब होगा, तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पार्टिसिपल होगा जो सब्जेक्ट के अनुसार अपना रूप नहीं बदलता है, जीरोंड होगा जो अपने सब्जेक्ट के अनुसार रूप नहीं बदलता है, इन्फिनिटिव होगा जो अपने सब्जेक्ट के अनुसार अपना रूप नहीं बदलता है। यानी कि सब्जेक्ट चाहे ही हो, चाहे सी हो, चाहे दे हो, चाहे यू हो, यानी सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लुरल हो, वो वर्ब ज्यों का त्यों रहता है। एज वेल, और साथ ही साथ it has no subject and predicate, और इसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट भी नहीं होता है। It help to make a sentence, इसका काम होता है कि ये सेंटेंस को मदद करता है बनाने में। It has a participle, इसमें एक पार्टिसिपल हो सकता है, जैसा कि हमने बताया कि फिनाइट वर्ब होता है लेकिन फिनाइट वर्ब सॉरी नहीं होता है, लेकिन पार्टिसिपल हो सकता है, जीरोंड हो सकता है और इन्फिनिटिव के साथ ही प्रयोग हो सकता है, और that is called phrase, उसे phrase कहा जाता है। जैसे यहाँ ले रहे हैं हम एक phrase को, a G R E A T, great deal of, अब ये इस phrase, ये phrase है, इसमें देखिए सब्जेक्ट नहीं है और ना ही प्रेडिकेट है और ना ही कोई वर्ब है, यानी फिनाइट वर्ब भी नहीं है। इसमें आगे चलकर हमारा वर्ब, फिनाइट वर्ब नहीं है, लेकिन जीरोंड और पार्टिसिपल के रूप में मिलेगा, जो आगे हम लोग काइंड्स में पढ़ेंगे। यानी इस, इसका अर्थ आपको मालूम होना चाहिए। यदि इसका अर्थ मैंने पहले ही बताया कि यदि मालूम नहीं होगा तो इस, उस सेंटेंस का अर्थ ही नहीं लग पाता है, यानी वो अपना अर्थ बदल लेता है जब इसका प्रयोग होता है। तो इसलिए इसका अर्थ मालूम होना ज़रूरी है, यानी याद होना ज़रूरी है। तो ए ग्रेट डील ऑफ का मतलब होगा बहुत। यदि हम अलग-अलग अर्थ वर्ड्स के आधार पर लगाएं तो इसका अर्थ नहीं लगेगा। ए मीन्स एक, ग्रेट मीन्स महान या बड़ा, डील मीन्स होता है वर्णन करना, ऑफ मीन्स काके की, या व्यापार करना भी हो सकता है, डील का मतलब व्यवहार करना भी हो सकता है। तो यहाँ पर अर्थ नहीं लगेगा। यहाँ वाक्य में कैसे प्रयोग होगा तो ध्यान रखिए, जैसे I saw a great deal of thing, things in the shop. यहाँ ध्यान दिए, मैंने देखा, क्या देखा? A great deal of things, यानी बहुत सारी वस्तुओं को देखा। कहाँ पर? इन द शॉप, यानी दुकान में। तो यहाँ पर देखिए, यदि हम इस phrase का अर्थ नहीं जानते हैं तो वो अर्थ नहीं लग पाएगा। इसलिए मैंने शुरू में ही बताया कि यदि phrase की जानकारी यानी उसका अर्थ नहीं मालूम चले तो अर्थ निकालने में बहुत दिक्कत होता है। इसलिए हमें अच्छी तरह पढ़ना चाहिए और उम्मीद करता हूं कि मैं इसे बहुत डीपली में बताने जा रहा हूं आपको, इसे काइंड्स कैसे होते हैं और कैसे कैसे वाक्य में प्रयोग होते हैं जो आपको अर्थ लगाने में दिक्कत कर-, खड़ा करते हैं, जो शायद आप इसके पहले इतने phrases के टाइप्स को पढ़े हों। तो पूरे वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, आपका यहाँ से अंग्रेजी बहुत सारा इम्प्रूव होने वाला है केवल इस मात्र एक वीडियो लेक्चर को देखने से। और साथ ही साथ आप लाइक, सब्सक्राइब तथा शेयर भी करते जाएं ताकि जो भी मेहनत आप लोगों के लिए किया जा रहा है वो और भी हमें इंस्पायर करे और भी बेहतर वीडियोस को लाने में। तो ध्यान दिए, यहाँ तक उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि कोई दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब हम लोग इसके काइंड्स को पढ़ने जा रहे हैं कि काइंड्स कितने होते हैं। तो ध्यान रखिए, generally phrases are divided into three parts, यानी आमतौर पर तीन पार्ट में ही phrase को डिवाइड किए गए हैं, लेकिन खास तौर में, में और भी phrase होते हैं। मैं आज सभी phrases की जिक्र करने जा रहा हूं।
तो ध्यान दीजिए काइंड्स, पहला है नाउन, नाउन phrase, यानी नाउन के रूप में जो phrase होता है, यानी ऐसा phrase यानी a group of word which work as a noun in the sentence, यानी जहाँ जहाँ पर नाउन का प्रयोग होता है वाक्य में, वहाँ वहाँ यदि कोई phrase आकर के प्रयोग हो तो उसे नाउन phrase कहा जाता है। जैसे दिस, दिस वर्ल्ड होगा, W R L D, this world is not a bed of rose. देखिए यहाँ पर यदि आप अर्थ अलग-अलग लगाएंगे तो बहुत सारे ऐसे भी phrase मिलेंगे जिनका अर्थ नहीं लगेगा। कुछ ऐसे भी phrase होते हैं जिनका लगता है, जो लगता है वो अपने से बनाया हुआ phrase होता है, और पहले से फिक्स phrases हैं वो उनका अर्थ आपको याद ही करना पड़ता है। तो ध्यान दीजिए, this world is not a bed of rose, यानी यह दुनिया एक बिस्तर का रोज यानी गुलाब नहीं है। इसका मतलब ये है कि यह ऐसे अर्थ लगाने से अर्थ नहीं दे रहा है, इसका अर्थ हमें मालूम होना चाहिए। यदि नहीं मालूम है तो अर्थ लगाने में दिक्कत होगा, मैंने पहले ही बताया। तो इसका अर्थ होगा, इसका मतलब होगा बेड ऑफ रोज का मतलब आराम का स्थान। कह रहा है कि there is not a bed of rose, sorry, this world is not a bed of rose, यह दुनिया आराम का स्थान नहीं है। या बच्चों का खेल भी कह सकते हैं बेड ऑफ रोज का अर्थ, यानी यह दुनिया आराम का स्थान नहीं है, इसका अर्थ हुआ। तो याद है तभी इसका अर्थ पूर्ण होगा, अदरवाइज यह अर्थ नहीं लगता। आगे देखिए, I like, यहाँ पर ध्यान रखिए एक और बात कि इस एम आर के बाद किसी नाउन का प्रयोग किया जाता है, तो यह हमारा यहाँ पर एक नाउन के स्थान पर आया है। जैसे दिस वर्ल्ड इज नॉट, यहाँ पर कोई और भी वर्ड हम रख सकते हैं और इस, इस सेंटेंस का अर्थ बता सक, सके जो, तो यहाँ पर कोई नाउन रख सकते हैं, एडजेक्टिव रख सकते हैं। तो यहाँ पर एक नाउन के रूप में आया है, ऐसे भी यहाँ पर ध्यान रखिए ए का प्रयोग हुआ है तो नाउन ही होगा ये, तो यहाँ पर नाउन का कार्य कर रहा है और यहाँ सेंटेंस में ई जे एम आर के बाद नाउन का प्रयोग होता है, इसलिए नाउन के स्थान पर आया है। यानी कि हम ऐसा phrase जो नाउन के रूप में हो, यानी नाउन का काम करे, यानी कि वो सब्जेक्ट भी बन सकता है, ऑब्जेक्ट भी बन सकता है, कॉम्प्लीमेंट भी बन सकता है। तो ध्यान रखिए ई जे एम आर के बाद आने वाला वर्ड कॉम्प्लीमेंट होता है, तो ये कॉम्प्लीमेंट का काम करता है, यानी नाउन को कॉम्प्लीमेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है। C O M P L E M E N T, complement इस पूरक के रूप में। I like playing cricket, यहाँ मैंने बताया था कि ये नाउन, ये phrase जो है यहाँ पर जो प्रयोग होगा वो जीरंड के रूप में भी आएगा। तो यहाँ पर यहाँ ध्यान रखिए कि मैंने ये डिफिनीशन में यहाँ जीरंड के रूप में बताया, बताया है। I like, मैं पसंद करता हूँ क्या, प्लेइंग क्रिकेट, यानी क्रिकेट खेलना। यहाँ दो वर्ड आ रहा है इसलिए दोनों वर्ड का एक ग्रुप साथ ही लगेगा अर्थ। तो मैं क्रिकेट खेलना पसंद करता हूँ, तो यहाँ पर जीरंड के रूप में आया और तब एक नाउन आ गया, यानी यहाँ सिंगल वर्ड में नहीं है, ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड में है, यानी एक से अधिक है। यहाँ भी ग्रुप ऑफ वर्ड में था, one two three four word में था, यहाँ टू वर्ड्स में आया है। तो यहाँ पर I like, I like Ram, मैं राम, राम को पसंद करता हूँ, यानी कि यहाँ पर राम यानी कोई नाउन का भी प्रयोग कर सकते हैं जो ऑब्जेक्ट का काम करेगा। तो यहाँ पर नाउन phrase है इसलिए यह ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, ध्यान रखिए। Next, to walk early in the morning, यानी टू वॉक देखिए यहाँ पर ये इन्फिनिटिव है, I N F I N I T I V, I N F I N I T I V, infinitive. Infinitive यानी किसी भी वर्ब के पहले टू लगता है तो इन्फिनिटिव समझा जाता है, फुल इन्फिनिटिव समझा जाता है। तो यहाँ ध्यान रखिए इन्फिनिटिव के रूप में आया है और भी इसके साथ वर्ड्स हैं, अर्ली इन द मॉर्निंग। तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा, यहाँ ध्यान रखिए phrases हैं क्योंकि शब्दों के समूह में है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं। To walk early in the morning यानी कह रहा है कि बहुत पहले, यानी सुबह में बहुत पहले टहलना, इज़ गुड फॉर हेल्थ यानी स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। तो यहाँ पर ये देखिए ये सब्जेक्ट के स्थान पर आया है और कोई भी वर्ड यदि सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होता है तो नाउन होता है या प्रोनाउन होता है। तो यहाँ पर नाउन phrase है इसलिए नाउन के स्थान पर आया, यानी सब्जेक्ट के स्थान पर आया है और सब्जेक्ट के स्थान पर आया है। दो से अधिक वर्ड एक साथ कंबाइन होता है तो जनरली उसे नाउन समझा जाता है। तो ये नाउन का काम कर रहा है जो phrase है। नेक्स्ट दूसरा है एडजेक्टिव phrase, यानी एडजेक्टिव phrase यानी a group of words which work as adjective in the sentence that is called adjective phrase, यानी ऐसा शब्दों का समूह जो वाक्य में एडजेक्टिव के रूप में काम करे, यानी जहाँ जहाँ एडजेक्टिव का प्रयोग होता है वहाँ वहाँ इसका भी प्रयोग करे या हुआ हो तो या एडजेक्टिव की तरह काम करे, या यानी कि किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने के लिए काम करे तो वो phrase एडजेक्टिव phrase होता है। जैसे nobody like a person with a bad temper, यहाँ ध्यान रखिए, यहाँ ध्यान रखिए, ये कह रहा है कि नोबडी लाइक, कोई नहीं चाहता है, लाइक्स होगा यहाँ, सॉरी सिंगुलर सब्जेक्ट है, नोबडी एनीबडी या नो वन एनी वन, ये यानी जिस वर्ड में बॉडी या वन लगा होता है वो सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाता है, तो लाइक्स होगा। नोबडी लाइक्स, कोई पसंद नहीं करता है, अ पर्सन यानी व्यक्ति को। अब इस व्यक्ति की विशेषता बता रहा है विथ ए बैड टेम्पर, जो बुरा मिजाज वाला हो, यानी जो खराब यानी बुरे मिजाज वाला हो, यानी उस व्यक्ति को कोई पसंद नहीं करता है।
यानी यहाँ पर जो ये वर्ड आया है, ये यहाँ से यहाँ तक ये एडजेक्टिव है, इसको एडजेक्टिव कहेंगे। क्यों? क्योंकि ये कह रहा है कि विद बैड टेम्पर, जो बैड टेम्पर यानी बुरे मिजाज के साथ जो व्यक्ति जो है और कौन हो तो वो व्यक्ति हो, यानी ये पर्सन हो। तो ये व्यक्ति को बता रहा है कि व्यक्ति कैसे, कौन, यानी कोई पसंद किसको नहीं करता है, वो व्यक्ति जो बुरा, बुरे मिजाज के साथ हो उसको पसंद नहीं करता है। तो ध्यान रखें यहाँ पर ये एडजेक्टिव यानी व्यक्ति को बता रहा है, पर्सन को बता रहा है, इसलिए एडजेक्टिव क्लॉज है, ए, ए phrase है, सॉरी, यानी कि एडजेक्टिव का काम कर रहा है। He was a man of great wealth. अब यहाँ ध्यान रखिए, ये यह था या वह था, ए मैन एक व्यक्ति था। अब वो कैसा था? ऑफ ए ग्रेट वेल्थ यानी धनी था, बहुत ही धनी था, यानी धनी वाला व्यक्ति था। यानी इसका मतलब he was a man of great wealth का मतलब अमीर व्यक्ति हुआ। तो यहाँ पर यहाँ ग्रेट वेल्थ यानी अधिक धन वाला कौन, तो व्यक्ति है। तो यहाँ व्यक्ति की विशेषता बता रहा है, इसलिए यहाँ पर दो से अधिक वर्ड आ रहा है और वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, क्योंकि वो नाउन के बारे में जानकारी दे रहा है, विशेषता बता रहा है, इसलिए एडजेक्टिव क्लॉज होगा। तो ये ध्यान रखिए, ऐसे सेंटेंस मिलने पर थोड़ा दिक्कत होता है समझने में, इसलिए हमने इस सेंटेंस को आज डिसाइड किया है आपको पूरे स्पष्ट करने के लिए, ताकि आगे चलकर कोई प्रॉब्लम खड़ा ना हो किसी सेंटेंस को समझने में या अंग्रेजी बोलने में। She lived in a house built of stone, कह रहा है कि वह रहती है कहाँ, इन हाउस, एक घर में रहती है। वो घर कैसा है, तो बिल्ट ऑफ स्टोन, जो स्टोन से यानी पत्थर से बना है। तो कौन बना है, तो एक एक घर बना है। यानी ये बिल्ट ऑफ स्टोन किसकी जानकारी दे रहा है, यानी किसके बारे में बता रहा है, घर को बनाने, बना हुआ होने की बात कह रहा है, इसलिए एडजेक्टिव का काम कर रहा है और एडजेक्टिव हाउस को बता रहा है यानी नाउन को बता रहा है, इसलिए एडजेक्टिव क्लॉज, ये एडजेक्टिव phrase हुआ। क्लियर हो गया। एडवर्ब phrase यानी एडवर्ब phrase यानी a group of words which work as a adverb in the sentence, such adverb is called adverb phrase। यानी कि ऐसा शब्दों का समूह जो वाक्य में एडवर्ब का कार्य करे, यानी कि जहां जहां भी एडवर्ब का काम होता है यानी प्रयोग होता है जिसका काम के लिए, वहां वहां एडवर्ब phrase का प्रयोग हो तो वो एडवर्ब phrase के रूप में समझा जाता है। यानी एडवर्ब का काम किसी वर्ब का, एडजेक्टिव का, अनदर एडवर्ब का, प्रीपोजिशन का विशेषता बताना होता है, तो ये भी काम सेंटेंस में वही करेगा जो हमारा साधारण एडवर्ब यानी सिंपल एडवर्ब काम करता है। तो ध्यान दीजिए, जैसे he entered the room in a hurried manner, यानी कह रहा है कि वो वह घर में प्रवेश किया, वो रूम में प्रवेश किया। कैसे किया रूम में? तो कह रहा है कि इन अ हरीड मैनर, यानी कि बहुत जल्दबाजी में, बहुत तेजी से वो घर में प्रवेश, यानी सॉरी रूम में प्रवेश किया। यानी कि इस यहाँ पर हम लोग ये इन अ हरीड मैनर जो प्रयोग हुआ है ये एडवर्ब की तरह हुआ है, क्योंकि वो इंटर किया, कैसे किया? जल्दी, बहुत ही जल्दी। यानी यहाँ पर इन एक वर्ड में है, इन ए हरीड मैनर, यानी वन टू थ्री फोर, यानी चार वर्ड से मिलकर बना है और जो बता रहा है प्रवेश करने के लिए, यानी कि वो कैसे प्रवेश कर रहा है रूम में, तो पर वो जल्दी, तो जल्दी क्या है, प्रवेश कर रहा है, न कि रूम कर रहा है, वो रूम में प्रवेश कर रहा है। तो यहाँ पर हम यदि कहें तो आपको ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स एडवर्ब का काम कर रहा है, जो इंटर के बारे में बता रहा, विशेषता बता रहा है, क्योंकि यदि हम इसे हटा देते हैं तो हम इसके स्थान पर हम एक वर्ड वाले भी एडजेक्टिव, जो सिंपल एडजेक्टिव है, उसे प्रयोग कर सकते हैं, जैसे हरिडली, यानी वह he entered the room hurriedly, यानी कि देखिए यहाँ पर हरिड हरिडली के बदले में आया है in a hurried manner. It means hurriedly is equal to in a hurried manner होगा, यानी हरिड का प्रयोग करें, हरिडली का प्रयोग करें या इन अ हरिड मैनर का प्रयोग करें। और भी नेक्स्ट देखें, he works without any care, यानी कि वह काम करता है विदाउट एनी केयर, यानी बिना किसी परवाह का, यानी बिना परवाह का वो काम करता है। It means यहाँ पर हम विदाउट एनी केयर जो है एडवर्ब है, क्योंकि वो काम को बता रहा है, कैसे काम कर रहा है, तो बेपरवाह होकर के काम करता है, यानी इसके बदले में हम केयरलेसली भी कर सकते हैं, ही वर्क्स केयरलेसली, ये दोनों यानी carelessly is equal to without any care, यानी केयरलेसली बराबर हुआ बिना किसी केयर का, यानी गौर किए। तो यहाँ पर किस कैसे काम को बता रहा है, इसलिए ये adverb clause sorry adverb phrase हुआ जो एडवर्ब का काम कर रहा है। यहाँ पर हम इसका भी प्रयोग कर सकते हैं।
आगे, she lived at that place, कह रहा है कि वह वहाँ रहती है, यानी वहाँ रहती है, that place यानी उस स्थान पर रहती है, यानी कि उस स्थान को हम कह सकते हैं she lived there, वो वहाँ रहती है, यानी कि there is adverb which qualify verb, यानी कि देयर के, देयर एक एडवर्ब है जो वर्ब को या वर्ब की विशेषता बता रहा है, इसलिए ये देयर के बदले में आया है एट that place, और ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है जो वर्ब की विशेषता बता रहा है, इसलिए यह phrase, यह phrase जो है एडवर्ब phrase हुआ, क्योंकि वर्ब की विशेषता यानी वर्ब लिव्ड की विशेषता बता रहा है। Next, Raj lived in a foreign country, तो ध्यान रखिए ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स यहाँ पर आ रहा है। राज विदेश में यानी इन अ फॉरेन कंट्री यानी विदेश, अ, विदेशी, C O U N T R Y, ठीक है, अ, यानी विदेश में रहता है, यानी in a foreign country is equal to abroad. Abroad का प्रयोग आप कह सकते हैं, यानी यहाँ पर हमारा जो इन अ फॉरेन कंट्री है वो किसको बता रहा है रहने की, यानी कहाँ रहने की बात कर रहा है, वो रहने की विशेषता बता रहा है, यानी वो रहता है तो कहाँ, इन अ फॉरेन कंट्री यानी विदेश में। तो हम ये भी कह सकते हैं ही यानी राज लिव्ड अब्रॉड, यानी अब्रोड में वो रहता है, यानी कि विदेश में रहता है। ध्यान दीजिए। नेक्स्ट, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट फोर वर्ब phrase, यानी कि अब हम लोग तीन phrase को कंप्लीट कर चुके हैं जो मुख्य रूप से प्रयोग होता है, होता है वाक्यों में, और भी वाक्य में phrases का प्रयोग होता है जिसको हम लोग जानकारी लेने जा रहे हैं, क्योंकि इनके कारण भी हम लोग वाक्य को नहीं समझ पाते हैं और ये जनरली व्याकरण के तौर पर, उम, अ, एक स्थान पर मिल नहीं पाते हैं। तो ध्यान रखिए कि ऐसे ऐसे कर कर हमारे ग्रुप ऑफ वर्ड्स तैयार होते हैं जिनका प्रयोग हम लोग वाक्यों में लिखते या बोलते समय प्रयोग करते हैं, इसलिए हमें जानना इसे बहुत महत्वपूर्ण है। I have been reading यानी एडवर्ब, वर्ब क्लॉज, यानी a group of word which works as a verb, such such adverb clause यानी such phrase is called verb phrase, यानी कि वो वर्ब phrase जो वाक्य में वर्ब का काम करे, यानी जैसे सिंपल वर्ब काम करता है ये भी वर्ब का काम करे और वो कैसा हो, ग्रुप ऑफ वर्ड्स में हो। तो ध्यान रखिए जैसे have been reading, have been reading यानी कि यहाँ पर देखिए have been reading यानी कितना है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स में है जो वर्ब का काम कर रहा है। तो ये सिंगल होता तो हमारा वर्ब का, सिंपल वर्ब कहलाता और ग्रुप ऑफ वर्ड्स में प्रयोग होने लगा, यानी कि यह phrase के रूप में हुआ।
तो I have been reading this book for two days, वह दो दिनों से इस किताब को पढ़ रहा है या पढ़ते आ रहा है, यानी कि ये आपका वर्ब phrase हुआ। नेक्स्ट, प्रीपोजिशनल phrase, यानी कि नाम से ही स्पष्ट हो जाएगा आपको कि ये क्या कह रहा है, यानी कि a phrase, a group of words which works as preposition in the sentence, that is called prepositional phrase. यानी कि ऐसा शब्दों का समूह जो वाक्य में प्रीपोजिशन की तरह कार्य करे, यानी कि जहाँ जहाँ प्रीपोजिशन का प्रयोग होता है वहाँ इसका भी यदि ग्रुप ऑफ वर्ड्स को प्रयोग कर दिया जाए तो वो प्रीपोजिशनल phrase कहलाएगा। तो ध्यान देखिए, जैसे ही did it, उसने इसे किया, फॉर the sake of का मतलब होता है के खातिर, के लिए या लिए, यानी कि उसने इस काम को किया किसके लिए, his brother, अपने भाई के लिए। तो यहाँ पर फॉर के अर्थ में आ रहा है, यानी फॉर के, फॉर के अर्थ में आ रहा है, यानी ये प्रीपोजिशन के बदले में यहाँ प्रयोग हुआ, यानी प्रीपोजिशन की तरह हो रहा है और दो वर्ड को एक साथ जोड़ रहा है। तो जब कोई वर्ड दो वर्डों को एक साथ जोड़ता है तो वो जनरली प्रीपोजिशन ही होता है। तो यहाँ फॉर the sake of, अब यदि आपको अर्थ मालूम नहीं हो कि इसका अर्थ के लिए होता है या, अ, यह प्रीपोजिशन की तरह काम कर रहा है या इ-, यह है, अ, हाँ सॉरी, ये प्रीपोजिशन की तरह काम कर रहा है, तो ऐसे सेंटेंस का अर्थ लगाना थोड़ा कठिन हो जाएगा, यानी कि अर्थ बिल्कुल ही नहीं आएगा। तो इसका अर्थ हुआ वह है अपने भाई के लिए, के लिए। अब देखिए इतना बड़ा वर्ड है ग्रुप ऑफ वर्ड्स, जिसका अर्थ के लिए लग रहा है, इसे किया। आगे नेक्स्ट, तो ये होगा आपका प्रीपोजिशनल phrase, यानी for the sake of. I could not go out, यानी मैं नहीं जा सका बाहर, ऑन अकाउंट ऑफ, ये भी आपको देखना है कि ये यहाँ भी प्रीपोजिशन है, यहाँ भी प्रीपोजिशन है और लास्ट में भी प्रीपोजिशन, यानी दोनों, अ, प्रीपोजिशन phrase, प्रीपोजिशनल phrase में दोनों, अ, अंत में, यानी शुरू में भी और अंत में भी प्रीपोजिशन आ रहा है। तो ध्यान रखिए वो बाहर नहीं जा सका ऑन अकाउंट ऑफ, यानी के कारण। अब ये याद होना चाहिए आपके ऑन अकाउंट ऑफ का मतलब क्या हुआ। ऑन अकाउंट ऑफ का मतलब होता है के कारण, रेन या हेवी रेन भी यहाँ पे कर सकते हैं। कह रहा है कि मैं रे-, वर्षा के कारण, तो के कारण यहाँ पर प्रीपोजिशन के लिए प्रयोग हो रहा है या प्रीपोजिशन के स्थान पर प्रयोग हुआ है, जो क्वाली ये क्या कर रहा है, दो वर्ड्सों को जोड़ रहा है, यहाँ रेन को जोड़ रहा है, यहाँ गो आउट यहाँ पर को जोड़ रहा है, यानी दो शब्दों को जोड़ने वाला वर्ड्स कंप्लीट, यानी कि वो, अ, प्रीपोजिशन होता है। नेक्स्ट, सिक्स यानी कंजेक्श-, कंजक्शनल phrase, यानी कंजक्शनल phrase का मतलब हुआ कि a group of words which work as a conjunction in the sentence, यानी कि ऐसा शब्दों का समूह जो वाक्य में कंजक्शन का काम करे। यानी कंजक्शन का काम क्या होता है, मैंने जस्ट इसके पहले कंजक्शन को समझाया है मैंने पिछले वीडियो लेक्चर्स में, तो उसे जाकर आप कंजक्शन के चैप्टर को अच्छी तरह ध्यान यानी पढ़ सकते हैं। यानी कि ये क्या होता है, ये ये क्या करता है कि दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है। यानी conjunction is a word which joins two sentences together. तो जब भी दो वाक्यों को जोड़ने का कोई कार्य करता है तो जनरली वो कंजक्शन ही करता है। तो सेम उसी तरह ये भी कंजक्शन दो वाक्यों को ज्वाइन कर देगा और वो phrase के रूप में होगा, यानी ग्रुप ऑफ वर्ड्स में रहेगा, यानी जिनका भी अर्थ हमें लगाना यानी याद रहना जरूरी है तभी अर्थ आएगा। यहाँ, यहाँ ध्यान रखिए, I work hard, मैं कठिन परिश्रम करता हूँ, एक सेंटेंस हुआ, और कह रहा है कि आई मे पास, ताकि मैं पास कर जाऊं, यानी मैं पास करूं, यानी क्या यहाँ पर अर्थ आ रहा है ताकि, यानी इन ऑर्डर that, यानी इन ऑर्डर that का मतलब होता है ताकि। तो यहाँ पर ये, ये काम कंजक्शन का कर रहा है क्योंकि ये भी सेंटेंस है। सेंटेंस का मतलब जिसमें एक सब्जेक्ट हो जैसे आई, और जिसमें एक वर्ब हो और ऑब्जेक्ट हो या ना हो, यानी सब्जेक्ट और वर्ब होना चाहिए। तो यहाँ सब्जेक्ट और वर्ब है और इसमें भी सब्जेक्ट और एक वर्ब, और यहाँ पर एक ये वर्ब है। तो ये ध्यान रखिए, यानी दो सेंटेंस को जोड़ रहा है इन ऑर्डर डेट, इसलिए कंजक्शनल phrase हुआ। यानी इसका अर्थ हुआ कि मैं कठिन परिश्रम करता हूँ ताकि मैं पास हो सकूँ। The rain, the train arrived, यहाँ पर एक सेंटेंस हुआ। As soon as I reached the station, I reach the station यानी सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट यहाँ दिया हुआ है, इसमें एक सब्जेक्ट दिया है एक वर्ब दिया है। तो ध्यान रखिए दो सेंटेंस हुआ, एक द ट्रेन अराइव्ड और आई रीच द स्टेशन, यानी और यह जोड़ कौन रहा है तो एक phrase जोड़ रहा है। कौन phrase जोड़ रहा है तो वो कंजक्शनल phrase जोड़ रहा है, जिसका अर्थ एज सुन एज माने ज्यों ही, कह रहा है कि ज्यों ही या जैसे ही या ज्यों ही मैं स्टेशन पहुंचा त्यों ही ट्रेन अराइव्ड यानी आ चुकी थी, है ना। अराइव्ड माने पहुंचना भी कह सकते हैं या अराइव्ड यानी आज प्रस्थान कर चुकी थी कह सकते हैं। नेक्स्ट सेवन, तो यहाँ पर कंजक्शन क्लियर, ये कंजक्शन क्लियर हो गया। नेक्स्ट सेवन, इंटरजेक्शनल phrase, यानी अ phrase या means a group of words which works as interjection in the sentence, such phrase is is called interject inter interjectional phrase, यानी इसको एक्सक्लामेटरी phrase भी कह सकते हैं क्योंकि यह आश्चर्य का बोध कराता है। इंटरजेक्शन क्या काम करता है? सेंटेंस में आश्चर्य का काम कराता है। Sentence which express surprise, such sentence is called exclamatory sentence भी कह सकते हैं। तो उसी तरह एक्सक्लामेटरी ये phrase है, तो ये ये क्या कर, काम करता है कि जब भी किसी वर्ड का प्रयोग करेंगे तो वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स में होगा, यानी एक शब्द में ना होगा, कम से कम दो या तीन चार शब्दों में होगा और वो सरप्राइज का काम करेगा। जैसे वेल डन, अच्छा किया, यानी कोई व्यक्ति एकाएक बेहतर कर देता है तो उसे हम लोग सरप्राइज के रूप में वेल डन कहते हैं। और गुड बाय, कोई गुड बाय का प्रयोग हम लोग करते हैं, यानी कि ये इंटरजेक्शनल phrase हुआ जो हम लोग आश्चर्य के रूप में करते हैं। नेक्स्ट एट, यानी कि ये लास्ट वन है एब्सोल्यूट पार्टिसिपल phrase, यानी कि ये इस सेंटेंस में, यानी इस इसमें इस phrase में जो है पार्टिसिपल, यानी a group word which work as a participle in the sentence, such sentence यानी सच phrase is called आपका एब्सोल्यूट पार्टिसिपल phrase. ये इसको हम दूसरे नाम से भी कह सकते हैं कि वह phrase जिसमें एक पार्टिसिपल मुख्य वाक्य के स्वतंत्र नाउन या प्रोनाउन के साथ संबंध रखता है, यानी कि एक ऐसा phrase जो पार्ट एक, यानी कि वह phrase जिसमें एक पार्टिसिपल मुख्य वाक्य के, यानी मुख्य वाक्य जो होगा उसमें एक पार्टिसिपल, यानी उसके साथ एक पार्टिसिपल आएगा और वो के स्वतंत्र नाउन और प्रोनाउन के साथ वो जाकर के ज्वाइन करता है, यानी दो नाउन और प्रोनाउन के साथ वो ज्वाइंट होगा और उसके साथ एक वाक्य आएगा। यानी कि सिंपली इसको कह सकते हैं a group of words which work as participle in the sentence, such sentence यानी such phrase is called participle phrase कह सकते हैं या एब्सोल्यूट पार्टिसिपल phrase. जैसा कि देखिए यहाँ हमारा एक सेंटेंस यहाँ है, इसके साथ दो वर्डों के साथ बीच में एक संबंध बना रहा है। तो देखिए द टाइम बीइंग ओवर यानी समय होने पर या होने के बाद, बीइंग का मतलब होने के बाद के आफ्टर के अर्थ में है, द टाइम बीइंग ओवर यानी समय पूरा होने पर, I submitted my answer book, मैंने अप, अपने आंसर बुक को सबमिट किया यानी प्रस्तुत किया।
तो यहाँ पर आपका अर्थ आ रहा है बीइंग का प्रयोग आफ्टर के सेंस में। इसी तरह दूसरे वाक्य में भी आ सकता है, जैसे द सन हैविंग राइजिन, यानी सूरज उगने के बाद, यानी निकलने के बाद। द डार्कनेस डिसअपियर्ड, यानी कि जो अंधेरा है वो गायब हो गया। यानी कि यह जो मेन एक सेंटेंस है उस सेंटेंस के साथ दो वर्डों के को ये पार्टिसिपल ज्वाइन कर कर और phrase के रूप में हो रहा है। क्योंकि यहाँ देखिए, यहाँ देखिए वन टू थ्री फोर, यानी चार वर्ड में ये प्रयोग हुआ है, यानी चारों वर्ड्स मिलकर ये सभी phrase का काम कर रहे हैं। और यहाँ भी द टाइम बीइंग ओवर ये भी phrase का काम कर रहा है और ये वाक्य के अर्थ में भी लगाने में काफ़ी भूमिका निभा रहे हैं, जो हमें अच्छी तरह अर्थ आना चाहिए ऐसे यदि लगा हो सेंटेंस में तो। तो इसीलिए मैंने कहा कि बहुत ही इंपॉर्टेंट phrase होते हैं जिनका अर्थ जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से हमें, हम उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो thank you for watching this video. यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब तथा शेयर करना ना भूलें।